तो आपकी उमर मौक टस लगाने की भी नहीं हुई है और बच्चे क्या सुचते हैं बच्चे सुचते हैं सेलेक्शन हो जाएगा प्री में तो हम ही फोड़ेंगे और कोई नहीं फोड़ेगा अरे यार बाहर ऐसे ऐसे लोग बैठे हैं जो 44-45-500 प्री का मौक लगा के बैठे हैं और उनका अभी स्टार्टिंग स्कोर ही है न मौक में 150-160 होता है आपका स्टार्टिंग स्कोर अभी 110 होगा आप अभी कटफ के लिए जद्धो जहत कर रहे होगे वो कटफ क्लियर करके बैठे हैं उनको मेंस के लिए क्वालिफाई करना है वो 190 के लिए बीट कर रहे हैं तो दो लोग हैं हमारे पास एक वो जो 130-140 लाने के लिए मर रहा है कटफ क्लियर करने के लिए मर रहा है दूसरा वो जिसके 130-140 तो अभी से ही बन रहे हैं, बस वो यह सोच रहा है कि किसी भी तरीके से 140 प्लस लेके आ जाओ, मेस में भी 140-190 लेके आ जाओ और एक इंस्पेक्टर पोस्ट मिल जाओ, यहीं पर दो लोग है, दोनों की सोच अलग-अलग है, तो आप खुद यहां से कर लिए कि सेलेक्शन किसका होगा, ठीक है, सेलेक्शन किसका होगा, यह जो 110 नंबर आ रहे हैं ऐसा नहीं है कि इनका सेलेक्शन नहीं होगा, इनका होगा, लेकिन तब जब वो 330 वाले के बराबर या उस से 2-3 मैंद करेंगे, तब हो सकता है